सो गाइज यहाँ पर आप देख लीजिए मैंने whatsapp में अपना नंबर एंटर किया एंड यहाँ पर मैंने अपना नंबर एंटर करने के बाद जैसे ही मैं यहाँ नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे थोड़ा वेट करना है। एंड यहाँ पर आप देख लीजिए मेरे सामने दो ऑप्शन आ रहे हैं। एक यहाँ पर है कॉल वेरिफिकेशन का, यहाँ पर ऑटोमेटिकली कॉल वेरीफाई हो जाएगी। एंड यहाँ पर आप नीचे देख लीजिए वेरीफाई अनदर वाई। अब यहाँ पर क्या होता है कि जो आप अपने मोबाइल में ओटीपी वाला प्रॉब्लम आपके सामने आता है तो उसमें आपको कॉल वाला देखने को नहीं मिलता होगा। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने whatsapp में, अगर आपके whatsapp में ओटीपी नहीं आता है, वेरिफिकेशन कोड नहीं आता है, तो आप घबराइए नहीं, मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपका ओटीपी तो नहीं आएगा बट कॉल आएगा, यानी कि आपके नंबर पर ऑटोमेटिकली कॉलिंग वेरीफाई वो कर लेंगे। ओके, अब यहाँ पर देख लीजिए मैं यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक नहीं करता हूँ, नीचे वेरीफाई अनदर वाई पे क्लिक करता हूँ। फिर यहाँ पर भी आप देख लीजिए send SMS and call me, यानी मैं अगर यहाँ से कॉल मी पे क्लिक करता हूँ तो वो मुझे कॉल करेंगे और ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। बट यहाँ पर मैं करता हूँ सेंड एसएमएस पे क्लिक। अब जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया, अब हम देखते हैं कि हमारा ओटीपी आता है या फिर नहीं। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं। गाइज यहाँ पर आप देख लीजिए बहुत टाइम हो चुका है बट अभी तक कोई ओटीपी नहीं आया है। और यही सेम प्रॉब्लम अभी के टाइम पर मेरे बहुत से भाइयों को देखने को मिल रही है। तो घबराइए नहीं, अगर आप मेरी वीडियो पे आए हो तो आपको 100% fix solution बताऊंगा, आप इजी स्टेप में इसको सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप एक बार अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना एंड यहाँ आप चेक कर लेना कि आपके मोबाइल में कोई अपडेट तो नहीं है। अगर अपडेट आता है तो मेरे फ़ोन में तो यहाँ सामने ही शो कर जाता है और यहाँ पर नोटिफिकेशन भी आ जाता है, बट मेरे फ़ोन में अभी कोई भी अपडेट नहीं है, बट फिर भी ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। अब इसको ठीक कैसे करेंगे अभी देखो। सबसे पहले हम यहाँ देखो whatsapp है, इसको हम ऐसे होल्ड प्रेस करेंगे एंड ऐप इंफॉर्मेशन पे जाएंगे। फिर यहाँ से क्लियर डाटा पे क्लिक करके क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करके ओके पे क्लिक कर देंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो whatsapp है उसका डाटा क्लियर हो जाएगा। अब इसको करने के बाद हमें यहाँ से इस पे क्लिक करना है, जिससे जो अभी एप्लीकेशन हमारे बैकग्राउंड में वर्क करती हैं वो ऑटोमेटिक यहाँ से इस तरह भाग जाएंगी। अब इतना करने के बाद आपको अपने मोबाइल में फिर से whatsapp को ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपके सामने आएगा use and use a different number, यानी आप अपना नंबर भी यूज़ कर सकते हैं एंड यहाँ नीचे डिफरेंट नंबर का ऑप्शन भी है। मैं डिफरेंट पे क्लिक करता हूँ अलाउ पे क्लिक करते हैं। फिर उसके बाद सबसे पहले आप यहाँ से देखो, यहाँ ऊपर इंडिया लिखा है, उस पर क्लिक करके पहले यहाँ से एक बार अपने कंट्री कोई और से चूज़ कर लेना। जैसे मैं यहाँ से कर लेता हूँ वियतनाम। अब यहाँ से मैंने वियतनाम कर लिया, फिर एक बार क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ हम इंडिया कर देंगे। इस तरह आपको चेंज करना है। इससे क्या होगा कि एक तरह का ये वीपीएन हो जाएगा, समझ रहे हो, मतलब एक तरह का जो होता है ये आपकी कंट्री से हटके उस कंट्री से अलग हो जाएगा। इस तरह आप समझ रहे हो। तो यहाँ से इतना करने के बाद अब यहाँ हम अपना नंबर एंटर करते हैं। तो पहले मैं यहाँ पर अपना नंबर एंटर करता हूँ। तो यहाँ पर नंबर एंटर कर दिया है, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करते हैं, कनेक्टिंग यहाँ पर दिखा रहा है, फिर यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर देखो आपके सामने अगर कॉल मी का ऑप्शन आता है तो आप कॉल मी पे क्लिक करके कॉल भी कर सकते हैं, बट कॉल मी का ऑप्शन नहीं आता है, कभी-कभी ऐसा होता है। अगर कॉल मी का ऑप्शन नहीं आता है तो ये जो whatsapp है, whatsapp मैसेंजर, इस वाले whatsapp को डिलीट करके whatsapp बिजनेस वाला जो whatsapp है उसको डाउनलोड करो और उसको यूज़ करो, क्योंकि जो प्रॉब्लम आपको उसमें देखने को मिल रही है हो सकता है कि वो इस वाले में फिक्स हो जाए, क्योंकि इसमें आपको कॉल का भी देखने को मिलता है। अब चलो मैं यहाँ से कॉल वाला भी नहीं करता, मान लो आपके फ़ोन में कॉल वाला नहीं शो कर रहा है तो मैं यहाँ से कॉल वाला यूज़ नहीं करता। यहाँ पर देखो वेरीफाई अनदर वाई, इस पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ एसएमएस पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर देखो एसएमएस आता है या फिर नहीं, थोड़ा सा बस वेट कीजिए। और गाइज यहाँ पर देख लीजिए सक्सेसफुली आ चुका है, पहले नहीं आ रहा था बट मैंने एक छोटी सी सेटिंग की और ऑटोमेटिकली आ गया वेरिफिकेशन कोड। ओके, अब यहाँ पर हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, अलाउ पे क्लिक करेंगे, फिर अलाउ करेंगे, उसके बाद फिर से अलाउ पे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पर आप बैकअप वगैरह भी कर सकते हो। एंड यहाँ पर अपना फोटो ऐड करेंगे, नाम ऐड करेंगे और आपका whatsapp सक्सेसफुली चल जाएगा। कॉन्ग्रेचुलेशन। बट ये मैंने जो आपको तरीका बताया है, ये बताया है whatsapp बिजनेस के अंदर। आप whatsapp बिजनेस में इजी कर सकते हैं, बट अगर whatsapp मैसेंजर यूज़ करते हो तो देखो मेरा ये पर्सनल whatsapp चल रहा है, मैं इसको लॉग आउट करके ख़राब नहीं करना चाहता, इसीलिए मैंने आपको बताया है whatsapp बिजनेस के बारे में। अगर आपका whatsapp मैसेंजर एक तरह से ब्लॉक हो गया है या फिर वो उस पर ओटीपी बिल्कुल भी नहीं आ रहा है ये सब करने से, तो एक ही सोल्यूशन बचा है जो कि बिल्कुल लास्ट है, और वो है फैक्ट्री रीसेट। आप अपने डिवाइस को फैक्ट्री रीसेट मार दीजिए, जिससे क्या होगा कि आपका पूरा डाटा क्लियर हो जाएगा। बट उससे पहले अपने main personal number, personal photos, videos अपने किसी जीमेल वगैरह में सेंड कर लेना, वहाँ पर उनको सेव कर लेना। फिर आपका जो प्रॉब्लम है, और इससे क्या होगा ना कि आपके whatsapp में जो प्रॉब्लम है वही नहीं बल्कि और भी जो मिनी प्रॉब्लम होती है वो सब ठीक हो जाती हैं फैक्ट्री रीसेट करने से। ओके, एंड अपडेट चेक कर लेना, अपडेट हो तो वो भी कर लेना। एंड वीडियो को लाइक भी कर देना, चैनल को सब्सक्राइब एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना अगर आप इंस्टा पे देख रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जय हिंद, जय भारत।